Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel में। यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। डिफेंस स्टाफ कॉलेज से भर्ती एडवर्टीजमेंट विज्ञापन जारी हुए हैं, जिसमें कि टेंथ पास, ट्वेल्थ पास किसी भी सब्जेक्ट से graduate हैं, पोस्ट graduate हैं, सभी के लिए कुछ ना कुछ वैकेंसी अवेलेबल है। सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि एप्लीकेशन फ़ी नहीं देनी है, किसी भी पोस्ट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। बाकी की डिटेल परमानेंट पोस्ट है, बाकी की डिटेल हम आगे वीडियो में चेक करेंगे। गवर्नमेंट कॉलेज है ये। लास्ट डेट क्या है, कैसे एप्लीकेशन करनी है, क्या क्या पोस्ट है, किस पोस्ट के लिए क्या एज क्राइटेरिया और क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगी। जॉब लोकेशन, सिलेक्शन क्राइटेरिया, ये सब। तो वैकेंसी की डिटेल कुछ इस तरीके से, स्टेनोग्राफर ग्रेड टू है, जिसमें कि टोटल फोर पोस्ट है। 25,500 की बेसिक पे प्लस एचआरए, डीए, ये सारी चीजें मिला के 45,000 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मिनिमम 18 इयर्स और मैक्सिमम 27 इयर्स। ये जो 27 साल ऊपरी आयु सीमा अपर एज लिमिट है, ये जनरल कैटेगरी के लिए, अगर आप S T S C category से हैं तो पांच साल की छूट मिलती है ऊपरी आयु सीमा में। इसी तरीके से अलग अलग रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए ऊपरी आयु सीमा में छूट दी होती है। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए टोटल सात वैकेंसीज हैं और सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए पांच वैकेंसीज हैं, सुखानी के लिए एक वैकेंसी है, फायरमैन के लिए सिक्सटीन वैकेंसीज है, कुक है, कुक के लिए भी तीन वैकेंसीज हैं। और इसके अलावा कुक के अलावा नीचे देख लेते हैं थोड़ा स्क्रॉल करके। इसके बाद मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए सेवन वैकेंसीज हैं और टेक्निकल अटेंड टेक्निकल अटेंडेंट में प्रिंटिंग मशीन ऑपरेटर के लिए वन वैकेंसी है। तो ये इतनी सारी वैकेंसीज हैं। जॉब लोकेशन वगैरह हम देखेंगे। ये defence services staff college Nilgiris Tamil Nadu में है ये, और ये जो है the commandant defence service staff college. तो आप देख के ही समझ गए कि डिफेंस स्टाफ कॉलेज है, सर्विसेज स्टाफ कॉलेज है, तो गवर्नमेंट के अंतर्गत है। और इससे जो है ग्रुप सी के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं। ट्वेंटी थर्ड सितंबर को ये नोटिफिकेशन लास्ट डेट इसकी रहेगी। नोटिफिकेशन के हिसाब से एप्लीकेशन जो है तेईस सितंबर तक लेटेस्ट पहुंच जानी चाहिए दिए गए एड्रेस पर। ऑफलाइन एप्लीकेशन है, ऑनलाइन नहीं है। तो तेईस सितंबर आपको याद रखना, इस डेट तक आपकी एप्लीकेशन पहुंच जानी चाहिए। सेकेंड सितंबर मतलब आज वीडियो बन रही है, आज ये एडवर्टीजमेंट पब्लिश हुई है। इसके अलावा बाकी इंफॉर्मेशन भी देख लेते हैं। स्टेनोग्राफर से शुरू करेंगे। स्टेनोग्राफर के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए, क्योंकि स्टेनोग्राफी है तो स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए। परसेंटेज का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं पास है, दोनों में, स्टेनोग्राफर में भी और एलडीसी में। इसमें टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए, इसके लिए सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा है। और बाकी जो है आप देख लें, क्योंकि अगर मोटर ड्राइवर है तो मतलब आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, तो आप चेक कर लें अगर आपके पास है। सुखानी वगैरह के लिए जो है एक ही पोस्ट है, तो आप चेक कर लें। फायरमैन के लिए भी फायरमैन से रिलेटेड है, क्योंकि आपके पास ऐसी कोई सर्टिफिकेट टेंथ के बाद अगर आपके पास हेवी ड्राइविंग लाइसेंस, हेवी जो व्हीकल है उसके लिए ड्राइविंग लाइसेंस है और साथ में छः महीने का कोर्स अगर आपने किया हुआ है first aid का या फायर फाइटिंग का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है, अगर है तो अच्छा है, नहीं तो कोई बात नहीं, विदाउट एक्सपीरियंस अप्लाई कर सकते हैं फायरमैन के लिए। कुक की वैकेंसी में ट्वेल्थ पास होना होगा और दो साल जो है ना एक्सपीरियंस मांगा गया है इसमें, तो टू इयर्स का एक्सपीरियंस कुक के लिए चाहिए। बाकी में फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग स्टाफ में सिर्फ दसवीं पास है, इतना काफी है, दसवीं पास के अलावा कुछ भी नहीं मांगा गया है। एज लिमिट के बारे में तो बताया गया कि ऊपर ही एज लिमिट लिखा है। कुक के लिए, मल्टीटास्किंग स्टाफ, इन सब के लिए upper age limit general category के लिए 25 साल है, बाकी के लिए 27 है। सुखानी के लिए भी ऊपरी आयु सीमा 25 साल है, 25 ईयर्स। एप्लीकेशन कैसे करनी है? थ्री इयर्स की एज में रिलैक्सेशन, ऊपरी आयु सीमा में छूट ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए और एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए पांच साल की छूट दी जा रही है। इसके बाद जो है और भी एज में रिलैक्सेशन है अलग अलग कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए, तो वो आप चेक कर सकते हैं। लास्ट डेट तो तेईस सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो है how to apply बताया गया इसमें कैसे कैसे क्या क्या आपको अटैच करना है, ये सारा अटैच करके applicants to mention clearly on envelope में आपको भेजना है। इस एड्रेस पर आपको एनवेलप भेज देना है। इसमें अपना पता लिखा हुआ दस बटा बाईस सेंटीमीटर का, बाईस रुपए का, ट्वेंटी टू रुपीज का पोस्टेज स्टाम्प लगा हुआ एक एनवेलप भी लगाना है, ये आपको याद रखना है। और इसके बाद जो है मोड ऑफ सिलेक्शन जो है रिटन टेस्ट होगा। जो भी कैंडिडेट पहले तो स्क्रूटनी होगी, जो शॉर्टलिस्ट होंगे उनको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। रिटन टेस्ट में दे दिया गया जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग में। अब सपोज आप बारहवीं के बेसिस पर यहाँ पर सपोज आपके पास ग्रेजुएशन है, लेकिन यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है वो बारहवीं पास है, तो बारहवीं पास तक का ही आपको जो है लेवल का एग्जाम रहेगा। अगर कुक के लिए दसवीं पास है, भले आपकी क्वालिफिकेशन ज्यादा है, लेकिन आपने कुक के लिए सपोज फॉर्म फिल किया है, तो कुक टेंथ पास उसमें मांगा गया है, तो टेंथ पास तक का ही, टेंथ लेवल तक का ही क्वेश्चन उसमें पूछा जाएगा, तो ये रहेगा। और जो शॉर्ट हैंड टाइपराइटिंग है उनके लिए स्किल टेस्ट होगा। और कहाँ पर होगा तो जॉब लोकेशन भी वेलिंगटन में ही, तमिलनाडु में ही होगा, और आपको रिटन टेस्ट वगैरह के लिए भी वहीं पर जाना होगा। एक बार ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर लेते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आएंगे तो I think notices में मिल जाएगा आपको। ये देखें, जैसे आप नोटिस पे क्लिक करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको आ जाता है DSSC direct recruitment 2023, direct recruitment DSSC। और इसमें देखिए ये सभी जो लोगो लगे हुए हैं ये सारे आ, इसके ही हैं, डिफेंस के, तो गवर्नमेंट जॉब है ये। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक अगर आप चाहते हैं तो विकीपीडिया से भी ले सकते हैं, या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक करें, वहां पे भी मिलेगा।
लिंक इसका और एप्लीकेशन फॉर्मेट भी दी हुई है, ये देखें। एप्लीकेशन फॉर्मेट अगर आप सर्च करेंगे तो ये जो विज्ञापन है, एडवर्टीजमेंट है, इसके नीचे आपको चेक करना है, यही आपको एक्नॉलेजमेंट, एडमिशन कार्ड और क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं, ये सारी आपको अटैच करनी है, फिल करके और भेज देना है दिए गए एड्रेस पर। बाकी सारी चीज़ें और क्या क्या अटैच करनी है ये आपको पढ़ लेना है एडवर्टीजमेंट में। सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कुछ रेस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन आपको तमिलनाडु जाना होगा सिलेक्शन के लिए, इंटरव्यू के लिए, सारी चीज़ों के लिए। इंटरव्यू तो नहीं है इसमें, लेकिन टेस्ट के लिए जॉब लोकेशन वगैरह तमिलनाडु ही रहने वाली है।